नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study with PankajNadiya में। विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा सात द्वितीय सत्र हिंदी विषय में इकाई चार के बारे में चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। इकाई चार जिसका शीर्षक है देश के नाम संदेश। मित्रों, यहाँ क्यूआर कोड दिया हुआ है जिसे स्कैन करके आप इस इकाई से संबंधित माहिती प्राप्त कर सकते हैं। विद्यार्थी मित्रों, यदि आपने इससे पहले के वीडियो ना देखे हो द्वितीय सत्र हिंदी के, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक दी हुई है। साथ ही साथ आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाके स्टैंडर्ड सेवन हिंदी सर्च करके हिंदी के सारे वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा हम ग्रामर सीरीज इंग्लिश के वीडियो भी बनाते हैं। कक्षा छः से लेकर कक्षा आठ तक के हिंदी एवं इंग्लिश विषय के सारे वीडियो हम बनाते हैं। तो वो वीडियो भी आपने ना देखे हो तो आप देख सकते हो, ग्रामर के वीडियो भी देख सकते हो, ताकि आप इंग्लिश का ज्ञान भी बढ़ा सके। शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले इस चौकोर के अंदर जो माहिती प्राप्त की हुई, दी हुई है यहाँ पर, इस माहिती के बारे में पढ़ते हैं। पत्र के माध्यम से हम दूर बसे संबंधियों, परिवारजनों तथा मित्रों को अपनी बात आसानी से पहुंचा सकते हैं एवं सरकारी दफ्तरों में अपनी शिकायतें और आवेदन पहुंचा सकते हैं। आजकल दूरभाष यानी कि टेलीफोन, मोबाइल, दूरभाष यानी कि टेलीफोन, मोबाइल यानी भ्रमणभाष इसे हिंदी में कहते हैं, तार, ईमेल आदि से भी यह कार्य किया जाता है। फिर भी पत्र का अपना विशेष महत्व है। तो ये जो पाठ है हमारा देश के नाम संदेश, इसके अंदर हम पत्र के बारे में भी सीखेंगे और देश के नाम संदेश क्या है इसके बारे में भी सीखेंगे। हमारे पूर्व राष्ट्रपति एवं मिसाइल मैन डॉक्टर अबुल पकीर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम जिन्हें शॉर्ट में एपीजे अब्दुल कलाम भी कहते हैं, ने कई नई दिल्ली से 19 मई 2005 के दिन क्या आपके पास देश के लिए 10 मिनट है नाम से देश के नागरिकों को ईमेल किया था। प्रश्न कई बार ऐसा भी पूछा जाता है कि अब्दुल कलाम जी ने किस नाम से देश के नागरिकों को ईमेल किया था, तो क्या आपके पास देश के लिए 10 मिनट है इस नाम से उन्होंने मेल किया था। इसमें देशवासियों के मन में देशाभिमान की भावना उत्पन्न हो ऐसी सीख भी दी हुई है। तो बात करते हैं आगे इकाई में। सबसे पहले कोई भी पत्र लिखा जाता है तो यहाँ पर बाई ओर पत्र लिखने वाले का पता आता है। याद रखिएगा मित्रों, जिसे लिखा गया है उसे नहीं, जिसको लिखा है उसका पता नहीं, लेकिन जो लिख रहा है, मानो कि मैं पत्र लिख रहा हूँ तो यहाँ पर पता किसका आएगा, मेरा आएगा। आप लिख रहे हो तो आपका पता आएगा। तो ये सबसे पहले पता आता है, किसका पता, तो पत्र लिखने वाले का पता। ओके, तो ये याद रखिए। उसके तुरंत बाद आता है दिनांक यानी कि तारीख, फिर आता है संबोधन। तो संबोधन किस प्रकार से होते हैं, बड़ों के लिए आदरणीय, सम्माननीय, अपनी उम्र के हम उम्र।
इस तरह से, और हमारे से छोटों के लिए चिरंजीव इस प्रकार से लिख सकते हैं। ओके, तो ये केवल आप, और बाद में पत्र का पूरा कले कलेवर आता है, यानी कि पत्र के बारे में हम जो बताना चाहते हैं, जिस विषय में हमने पत्र लिखा है, उस सारी माहिती यहाँ पर दी जाती है। पत्र की समाप्ति पर हम जो एक संदेश देते हैं कि तुम्हारे बड़े परिवार के सभी बड़ों को मेरा प्यार देना, छोटे भाई बहन मेरा प्रणाम कहना, छोटे भाई बहन को मेरा प्यार देना, और अंत में पत्र का अंत होता है तुम्हारा मित्र या तुम्हारी सखी, इस प्रकार से। तो ये पत्र कैसे लिखा जाता है इसके बारे में बात की। अब हम बात करेंगे इकाई के अंदर, पत्र के अंदर हमें Dr.APJ Abdul Kalaam क्या संदेश देते हैं उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले पता कौन सा है, तो मातृछाया ऊंची सेरी, गांव मेसपुरा, तहसील भाभर, जिला बनासकांठा। तो इस पते से कई बार प्रश्न पूछा जाता है पत्र कहाँ से लिखा गया है, तो पत्र मेसपुरा, तहसील भाभर, बनासकांठा से लिखा गया है। और पूरा यदि आप लिखना चाहें तो मातृछाया ऊंची सेरी, गांव मेसपुरा, ये पूरा पता आप बता सकते हैं। पत्र कब लिखा गया है, तो दिनांक 24 दिसंबर 2011 को लिखा गया है। पत्र किसने लिखा है, तो पत्र जिसने लिखा है उसका नाम अंत में आएगा। किसको लिखा है, तो प्रिय मित्र हर्ष, यहाँ हर्ष नाम के किसी मित्र को किसने लिखा है, तो अंत में आएगा नाम उसने लिखा है। तो किसने, किरण ने। किरण ने हर्ष को लिखा है। पत्र किरण ने लिखा है और हर्ष को लिखा है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। प्रिय मित्र हर्ष नमस्ते, मैं यहाँ सकुशल हूँ, आशा है वहाँ सभी सकुशल होंगे। तो इस प्रकार से आप पत्र की शुरुआत कर सकते हो। आगे कहता है किरण, कहता है हर्ष से, तुम्हारा खत, खत यानी पत्र, तुम्हारा खत मिला, पढ़कर खुशी हुई। मैंने डॉक्टर अब्दुल कलाम का देशवासियों के नाम भेजा गया एक ईमेल पढ़ा, वही तुम्हारे लिए प्रेषित कर रहा हूँ। तो थोड़ी बात करता है कि तुम्हारा खत मिला था, पढ़कर आनंद हुआ। अब वह पत्र क्यों लिख रहा है, किरण ने हर्ष को क्यों लिखा है, वो अपने बारे में बताया कि मैंने डॉक्टर कलाम का देशवासियों के नाम भेजा गया एक ईमेल पढ़ा था और वही तुम्हारे लिए प्रेषित कर रहा हूँ, अर्थात कि वही तुम्हारे लिए भेज रहा हूँ। और बाद में जो डॉक्टर कलाम ने मेल किया था वो पूरे का पूरा मेल वो यहाँ पर चिपका रहा है, दे रहा है। डॉक्टर कलाम अपने संदेश की शुरुआत में ही पूछते ही पूछते हैं, क्या आपके पास अपने देश के लिए 10 मिनट का समय है? यदि हाँ तो इसे पढ़िए, वरना मर्जी आपकी। तो यदि आपके पास देश के लिए 10 मिनट का समय है तो पढ़िए, वरना फिर आपकी मर्जी की बात है। इसके बाद वह देश के लोगों की सोच बताते हुए कहते हैं, उसके बाद वह देश के लोगों की सोच बताते हैं कि देश के लोग क्या सोचते हैं, हमारे देश के लोग कैसे हैं, कैसा कैसा सोचते हैं, उसके बारे में बताते हैं।
आप कहते हैं, यानी कि देश के लोग क्या कहते हैं उसके बारे में भी बताते हैं कि आप कहते हैं हमारी सरकार निकम्मी है, कुछ काम नहीं करती। आप कहते हैं हमारे कानून पुराने पड़ गए। आप कहते हैं नगर पालिका कचरा नहीं उठाती। आप कहते हैं फ़ोन काम नहीं करता, रेलवे मजाक बन गई है, एयरलाइन दुनिया में हमारी ही सबसे ख़राब है, चिट्ठी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचती। तो ये सारी शिकायतें हम करते हैं। आप कहते हैं, कहते हैं, कहते रहते हैं और कहते ही रहते हैं। तो डॉक्टर कलाम कहते हैं कि आप इतनी सारी फरियादें करते रहते हैं, कहते हैं, कहते हैं, ये हमारी सोच है, हमारे देशवासियों की सोच है कि हम कहते हैं, कहते रहते हैं और कहते ही रहते हैं। आपने इस बारे में क्या किया? लेकिन हमने इस विषय पर क्या कभी सोचा? हमने इस बारे में क्या किया? डॉक्टर कलाम ये कहना चाहते हैं। और फिर राष्ट्रपति ने कहा, यानी APJ Abdul Kalaam जी ने कहा, मान लीजिए एक व्यक्ति सिंगापुर जा रहा है, उसे अपना नाम दे दीजिए, उसे अपनी शक्ल भी दे दीजिए। यानी कि मान लीजिए कि कोई सिंगापुर जा रहा है और आप समझ लीजिए वो आप ही है, आपका अपना नाम दे दीजिए और उसे अपनी शक्ल भी दे दीजिए। आप दुनिया के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे पर उतरते हैं, यानी कि दुनिया का श्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा कहाँ पर है? सिंगापुर में। तो आप दुनिया के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे पर उतरते हैं, सिंगापुर में आप अपनी सिगरेट का टुकड़ा सड़कों पर नहीं फेंकते और स्टोर में खाते भी नहीं हैं। तो वो क्या कहते हैं कि आप सिंगापुर में जाएंगे तो आपका जो रहन सहन है वो अलग हो जाता है, आप अच्छे से जीना पसंद करते हैं और जीते भी हैं। वहाँ पर आप सिगरेट जलाकर उसका टुकड़ा सड़कों पर नहीं फेंकते, आप वहाँ पर स्टोर में कुछ भी खाते नहीं हैं। आपको उनके भूमिगत संपर्कों पर रश्क यानी कि ईर्ष्या महसूस होती है। आपको उनको भूमिगत संपर्कों पर जो अंडरलाइन अंडरग्राउंड संपर्क होते हैं या जो टेलीफोनिक सर्विस रहती है उस पर आपको एक प्रकार से ईर्ष्या होती है कि कितना बढ़िया देश है। आप शाम पाँच से आठ बजे के बीच आर्चर रोड पर कार चलाने का टोल टैक्स तकरीबन साठ रुपये भुगतान करते हैं। वहाँ पर आप आर्चर रोड पर चले जाओ तो शाम के पाँच से लेके आठ बजे तक यदि आपको गाड़ी चलानी है, कार चलानी है, तो वहाँ पर तकरीबन आप साठ रुपये टैक्स वहाँ जमा करवाते हैं, भुगतान करते हैं। अगर पार्किंग में आपने निर्धारित समय से ज़्यादा गाड़ी खड़ी की तो टिकट पंच कराते हैं, ज़्यादा समय हो गया पार्किंग में तो फिर आप वहाँ से टिकट लेते हैं। लेकिन आप सिंगापुर में कहते कुछ नहीं, कहते हैं क्या? लेकिन आप वहाँ पर कुछ नहीं कहेंगे, आप चुपचाप से सारे नियमों का पालन करेंगे लेकिन कुछ नहीं कहेंगे और ऊपर से कहेंगे कि यहाँ का देश, यह देश कितना अच्छा है, यहाँ की सुविधाएं कितनी अच्छी है, लेकिन आप वहाँ पर नियमों का बिल्कुल पालन करेंगे और कुछ भी बकवास नहीं करेंगे। दुबई में आप रमजान के दिनों में सार्वजनिक रूप से कुछ भी खाने का साहस नहीं करते, जिहाद में बिना सिर ढके बाहर नहीं निकलते। ये दुबई के नियमों का पालन आप करते हैं यदि आप दुबई चले जाओ। वॉशिंगटन में आप जाते हो तो पचपन मील प्रति घंटा से ऊपर गाड़ी चलाने की हिमाकत नहीं करते, साहस ही नहीं करते। वहाँ पर पचपन मील प्रति घंटा से ऊपर यदि आप गाड़ी चलाते हैं तो आपका चालान करता है, आपका जुर्माना होता है और आपकी गाड़ी हिरासत में भी ली जा सकती है। और पलटकर सिपाही से यह भी नहीं कहते कि जानता है मैं कौन हूँ, मैं फला हूँ और फला मेरा बाप है।
यहाँ पर तो हम यही कर देते हैं कि कोई यदि हमें पुलिस वाला या कोई सिपाही हमें रोकता है तो पता है मैं कौन हूँ, मेरे पिताजी इस दफ्तर में काम करते हैं, मेरे पिताजी डीवाईएसपी है, मेरे पिताजी एमएलए है, मेरे पिताजी विधायक है। कुछ ना कुछ हम एक पहचान दे देते हैं और रुतबा जताते हैं। हम तो ये है इसलिए हम ये नहीं करेंगे। सारे लोग ऐसा नहीं करते, लेकिन ज़्यादातर लोग ऐसा भी करते हैं। लेकिन आप वॉशिंगटन में ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि वहाँ पर आपको नियमों का पालन करना अच्छा लगता है। और यदि आप ऐसा नहीं करना चाहेंगे, वहाँ पर आप नियमों का पालन नहीं करते, कानून का पालन नहीं करते, तो आप दिक्कत में फंस सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के समुद्र तटों पर आप खाली नारियल हवा में नहीं उछालते। ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड में आप चले जाओ तो वहाँ पर जो समुद्र तट है, बीच है, वहाँ पर आप जाएंगे घूमने के लिए, लेकिन आप खाली नारियल या कुछ भी खाली डिब्बा या पैकेट हवा में नहीं उछालते, कहीं यहाँ वहाँ नहीं फेंकते। टोक्यो जापान में आप सड़कों पर पान की पीक क्यों नहीं थूकते? वहाँ पर आप पान खा के, मसाला मावा जो भी खाते हैं, खैनी तंबाकू, ये सब खा के आप थूकते नहीं है कहीं पर भी यहाँ वहाँ, जैसे कि हमारे यहाँ होता है। तो ऐसा क्यों नहीं करते? क्योंकि वहाँ पर आपको जुर्माना लगता है। आप वहाँ के कायदे कानून का पालन करते हैं और यहाँ पर हम ऐसा नहीं करते। हम थोड़ी रिश्वत देते थे या फिर कोई ना कोई पहचान दिखाकर, रेफरेंस देकर, मेरा बाप ये है, मेरे चाचा ये है, मैं इसमें नौकरी करता हूँ, ये सब बताकर आप छूट जाते हैं, निकल जाते हैं। बॉस्टन में आप जाली योग्यता प्रमाण पत्र क्यों नहीं खरीदते? आप कहते हैं कि बॉस्टन में आप जाली, नकली, जाली यानी नकली, नकली योग्यता प्रमाण पत्र नहीं खरीदते, जबकि यहाँ पर होता है। यहाँ पर होता है कि हम कैसे भी प्रमाण पत्र ले लें। कई बार ऐसा होता है कि मानो कुछ चाहिए हमें, हम लाइसेंस बिना गाड़ी नहीं आती है फिर भी हम लाइसेंस प्राप्त कर लेते हैं। पैसे खिलाकर हम आधार कार्ड बनवा देते हैं, पैसे खिलाकर हम जो इलेक्शन वोटर आईडी होता है वो बना देते हैं। तो ये सब कुछ हो रहा है, हम भी जानते हैं। भले ही हम ये कह दें कि हमारा देश महान है, लेकिन ये सब कुछ भी होता है और इसके पीछे केवल सरकारें जवाबदार नहीं है। ये कौन करता है? हम ही करते हैं। हम ही पैसे देकर, हम मतलब कि हमारे जैसे, यदि आप नहीं करते, मैं नहीं करता, लेकिन हमारे आसपास वाले लोग तो करते हैं और कोई नहीं रोकता है। तो डॉक्टर अब्दुल कलाम ने 2005 में बहुत बड़ी बात कही थी और डॉक्टर कलाम बीच में याद दिलाते हैं, मैं आप ही के बारे में बात कर रहा हूँ, सिर्फ आपके। डॉक्टर कलाम कहते हैं कि मैं आपके बारे में बात कर रहा हूँ, ये सब कुछ आप ही करते हैं। आपसे तात्पर्य है कि हम सब जो हम भारत में रहते हैं और भारत में हम हमारे देश में सरकार को गालियाँ देते हैं। डॉक्टर कलाम कहते हैं आप दूसरे देशों की व्यवस्था का आदर और पालन कर सकते हैं, लेकिन अपनी व्यवस्था का नहीं।
यानी कि आप दूसरे देशों के कायदा कानून सबका पालन करते हैं, लेकिन अपनी व्यवस्था आती है, जब हमारे देश की बारी आती है तो हम नहीं करते। भारतीय धरती पर कदम रखते ही आप सिगरेट का टुकड़ा यहाँ तहाँ जहाँ तहाँ फेंकते हैं। तो जैसे ही भारत की धरती पर आए, भारत के हवाई अड्डे पर उतरे, आप तुरंत सिगरेट जलाकर उसे यहीं वहीं फेंक देंगे। नारियल पानी पियेंगे तो उसे भी फेंक देंगे, बिस्कुट खाएंगे तो उसका रैपर फेंक देंगे, उसके कागज़ को फेंक कर फाड़ कर डाल देंगे। कहीं पर भी कुछ भी करेंगे, कागज़ के पुर्जे उछालते हैं। यदि आप पराये देश में प्रशंसनीय नागरिक हो सकते हैं तो यहाँ भारत में आप ऐसा क्यों नहीं कर बन सकते? तो APJ Abdul Kalaam कहते हैं, हमारे पूर्व राष्ट्रपति, कि यदि आप दूसरे देशों में वहाँ का अच्छा नागरिक बन सकते हो तो अपने देश में क्यों नहीं बनते हो? हमें अपने देश में भी एक अच्छा नागरिक बनना चाहिए। हमें कहीं पर भी जो पब्लिक प्रॉपर्टी है, बस है, सार्वजनिक स्थान है, वहाँ पर कचरा नहीं डालना चाहिए, थूकना नहीं चाहिए, धूम्रपान नहीं करना चाहिए, नियमों का पालन करना चाहिए। कई लोग करते भी हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग नहीं करते, क्योंकि उनके सिर पर हाथ होता है, वो एमएलए के रिलेटिव होते हैं, संबंधी होते हैं, किसी बड़े पुलिस अफसर के संबंधी होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, तो वो नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें डर नहीं लगता कायदे से, कानून से। डॉक्टर कलाम ने मुंबई के पूर्व महानगर पालिका आयुक्त तिनायकर के हवाले से कहा कि, यानी कि पूर्व महानगर पालिका के जो आयुक्त होंगे तिनायकर, उनके द्वारा बताया गया कि अमीर लोग अपने कुत्तों को सड़कों पर घुमाने निकलते हैं। तो अमीर जो लोग होते हैं वो कुत्ते पालते हैं, अपना शौक होता है, महंगे महंगे कुत्ते रखते हैं घर पे, और फिर सुबह सुबह सड़कों पर उन्हें घुमाने के लिए निकलते हैं या शाम को घुमाने के लिए निकलते हैं, और जहाँ तहाँ गंदगी बिखेर कर आ जाते हैं, और फिर कुत्ते से जहाँ तहाँ गंदगी यानी कि टट्टी करवाते हैं, क्योंकि कुत्ता गंदगी करेगा, वो अपने घर में ये नहीं करेंगे। और फिर वही लोग सड़कों पर जब गाड़ी लेकर निकलते हैं तो कहते हैं कि प्रशासन कितना गंदा है, सफाई नहीं करवाते, कितनी गंदगी होती है रोड पे, सफाई नहीं होती है, सफाई कामदार पर, सफाई कर्मचारी पर रौब जाते हैं कि तुमने नहीं किया। लेकिन भाई तुम क्या करते हो, तुम अपने शौक के लिए कुत्ते पालते हो और फिर बाहर जाकर जो पब्लिक प्रॉपर्टी है, रोड है, वहाँ पर जाके आप गंदगी फैलवाते हो। तो ये जिम्मेदारी किसकी है? प्रशासन की, सरकार की? जी नहीं, यह जो कोई करता है उसकी होती है। विदेश में यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको ये गंदगी खुद उठानी पड़ती है। क्या वे उम्मीद करते हैं? और बड़ा ही कटाक्ष, वेदक कटाक्ष करते हैं, नुकीला कटाक्ष करते हैं Dr.APJ Abdul Kalaam की। क्या वे उम्मीद करते हैं जो लोग अपने कुत्तों को ले जाते हैं घुमाने के लिए और जहाँ तहाँ गंदगी बिखेर कराते हैं, टट्टी करवा के आते हैं, लेटरिन करवा के आते हैं, क्या वे उम्मीद करते हैं कि जब भी बाहर निकलेंगे तो एक अधिकारी झाड़ू लेकर उनके पीछे पीछे चलेगा और जब उनके कुत्ते को हाजत लगेगी तो वह एक कटोरा उसके पीछे लगाएगा? क्या उनकी ये उम्मीद होती है कि ये सब सरकार करेगी, प्रशासन ये करेगा? जी नहीं, बिल्कुल नहीं करेगा। और फिर हम गंदगी फैलाकर खुद सरकार को, प्रशासन को कोसते हैं। राष्ट्रपति ने मिसाल दी कि अमेरिका और जापान में कुत्ते के मालिक को उसकी छोड़ी हुई गंदगी साफ करनी पड़ती है। तो राष्ट्रपति कहते हैं कि अमेरिका हो या जापान जैसे देश जो तरक्की कर चुके देश है, इतनी आगे बढ़े हुए देश है, विकसित देश है, उनके यहाँ यदि कोई मालिक अपने कुत्ते को गंदगी करवाता है रोड पे तो उसकी सफाई उसे खुद करनी पड़ती है। फिर शासन व्यवस्था के बारे में डॉक्टर कलाम ने कहा कि हम सरकार चुनने के लिए वोट डालने जाते हैं और अपनी सारी जिम्मेदारियां भी वहीं उलटाते हैं। कि हम सरकार चुनने के लिए जाते हैं, वोट डालते हैं और फिर कहते हैं हमने वोट देकर तुम्हें चुना है। फिर जो होता है हम आराम से बैठकर सोचते हैं कि अब हमारे नाज नखरे उठाए जाएंगे, हम जो कहेंगे वो सरकारें करेंगी। हम सोचते हैं कि हमारा हर काम सरकार करेगी और हम फर्श पर पड़ा हुआ रद्दी कागज़ का कागज़ उठाकर उसे कूड़ेदान कचरा पेटी में भी नहीं डालेंगे और वहाँ डालने की जहमत यानी कि हिम्मत, कुछ थोड़ी सी मेहनत भी नहीं करेंगे। रेलवे हमारे लिए साफ सुथरे बाथरूम देगी और हम उन्हें ठीक से इस्तेमाल करना भी नहीं सीखेंगे। रेलवे में आप चले जाओ तो बहुत साफ सुथरे बाथरूम होते हैं, सफाई करवाई जाती है, लेकिन फिर भी लोग उसे गंदा कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो सोचते हैं कि ये तो थोड़े हमारा घर है, हमें हर रोज़ थोड़े यहाँ आना है। कहीं पर भी पान की पीक कर देते हैं, पिचकारी मार देते हैं, कहीं पर भी थूकते हैं, कहीं पर भी कुछ ना कुछ करके गंदा कर देते हैं, कचरा डालते हैं। फ्रूट यानी कि फल खाकर उसके जो कचरा होता है, सड़ा हुआ फल होता है, ये सब कुछ हम कहीं ना कहीं डाल देते हैं और फिर कहते हैं कि रेल गंदी है। लेकिन हम गंदगी फैलाते हैं, सरकार का कोई कर्मचारी हर रोज़ वहाँ गंदगी फैलाने थोड़े आता है। हम में से, तुम में से, हम में से कोई ना कोई मुसाफरी करता है, फिर हम गंदगी फैलाते हैं और सरकार पर, प्रशासन पर दोष देते रहते हैं। डॉक्टर कलाम ने कहा कि समाज की ज्वलंत समस्याओं पर भी हमारा ऐसा ही रवैया है कि हम समाज में जो समस्या है उसके पर भी हमारा रवैया ऐसा ही है, हमारी सोच ऐसी है। हम ड्राइंग रूम में बैठकर दहेज के खिलाफ गला फाड़ते हैं और अपने घर में इसका उल्टा करते हैं। तो हम ड्राइंग रूम में बैठकर टीवी देखते हुए कहेंगे कि दहेज प्रथा नहीं होनी चाहिए, दहेज लेना नहीं चाहिए, लेकिन अपने घर की बात आती है तो हम दहेज लेते हैं और बहाना देखिए पूरी व्यवस्था ही खराब है और फिर कहेंगे कि हम अकेले क्या करें, पूरा समाज ही खराब है, हर कोई लेता है तो फिर हमें भी लेना पड़ता है। तो ऐसी बात करके हम एक छूटने का रास्ता पसंद कर लेते हैं, लेकिन हम अच्छा करने के लिए पहल करना नहीं चाहते। अगर मैं अपने बेटे की शादी में दहेज नहीं लूँगा तो इससे कौन सा बड़ा फर्क पड़ जाएगा। और फिर ये से लोग कहते हैं कि भाई पूरी समाज व्यवस्था खराब है, उन्होंने हमारी बेटी की जब शादी हुई थी तो हमने दिया था, तो फिर अपने बेटे की शादी में हम क्यों ना लें, और केवल हमारे नहीं लेने से कौन सा बड़ा फर्क पड़ जाएगा। तो ऐसी बड़ी बड़ी बातें कहते रहते हैं और करते कुछ नहीं है। राष्ट्रपति ने इस संदेश में पूछा, इस व्यवस्था को बदलेगा कौन? तो राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कहते हैं कि ये सारी जो भी व्यवस्था है, समाज की ज्वलंत समस्या है, ये हमारा जो रवैया है उसे बदलेगा कौन, ये व्यवस्था कौन बदलेगा, ये व्यवस्था है किसकी, किसकी व्यवस्था है? आप आसानी से कह देंगे कि व्यवस्था में शामिल है हमारे पड़ोसी, आसपास के घर, अन्य शहर, अन्य समुदाय और सरकार। लेकिन मैं कतई नहीं और आप कतई नहीं।
तो क्या कहते हैं कि भाई हम कह देंगे यह व्यवस्था तो हमारे पड़ोसियों की, आसपास के घर की, अन्य शहर समुदाय सरकार की है, लेकिन मैं तो इसमें भाग ही नहीं ले रहा हूँ, मेरा तो कोई हिस्सा ही नहीं है। आप, मैं और आप कतई नहीं कहेंगे। जब कुछ अच्छा करने की हमारी बात आती है, बारी आती है, तो हम अपने परिवार को सुरक्षित कवच में घेर लेते हैं कि भाई हम नहीं जाएंगे, मेरा परिवार नहीं जाएगा। मान लो कि आप एक मोहल्ले में रहते हो, उसकी सफाई करने की बात आती है तो हम तुरंत कहेंगे कि भाई हमारे घर से कोई नहीं आएगा, आप किसी और से करवा लो। लेकिन उसके बारे में चर्चा करनी है तो सबसे पहले निकलेंगे कि, कि समाज में हमारे रास्तों में गंदगी है, तो ये नहीं होना चाहिए। दूसरे देशों की ओर निहारते हैं और इंतजार करते हैं। जब हम सुरक्षा कवच में अपने परिवार को घेर लेते हैं और दूसरे देशों की ओर निहारते हैं, देखते हैं और इंतजार करते हैं कि कोई मिस्टर क्लीन आएगा, अपने जादुई हाथों से चमत्कार करेगा, और ऐसा नहीं होता तो आप देश छोड़कर ही चल देंगे। और यदि ऐसा नहीं होता है, देश पूरा गंदा हो जाता है, बिगड़ जाता है, तो आप देश छोड़कर दूसरे देश चले गए होंगे। उन्होंने कहा हम अपने भय से भागकर अमेरिका जाएंगे। एक उदाहरण है कि हम यहाँ से भागकर अमेरिका जाएंगे, उनके गौरव का गुणगान करेंगे, वहाँ की व्यवस्था की प्रशंसा करेंगे। और जब न्यूयॉर्क सिटी असुरक्षित हो जाएगा, यानी कि रहने के योग्य नहीं रहेगा, तो आप फिर वहाँ से भी भाग जाएंगे और इंग्लैंड चले जाएंगे। इंग्लैंड में जब बेरोजगारी होगी तो खाड़ी चले जाएंगे, और जब खाड़ी में युद्ध छिड़ जाएगा तो फिर आप मांग करेंगे कि भारत सरकार हमें बचाकर घर ले आए। जिसे छोड़कर आप चले गए हो, जिसके बारे में बुराई करके आप चले गए हो, जिसे सुधारने की बात आई तो आप दुम दबाकर भाग चुके हो, उसी देश से आप फिर अंत में मांग करेंगे कि हमें बचाया जाए, हमें हमारे देश में लाया जाए। तब आपके अंदर देश प्रेम या मेरा देश है ये बात आती है। तब तक आप भूल चुके होते कि मैं भारत का वासी हूँ। हर कोई देश को गाली देने को तैयार है, पर व्यवस्था में सकारात्मक योगदान के बारे में नहीं सोचता। हर कोई देश को गाली देता है, सरकार को गाली देता है, लेकिन क्या हमने इस व्यवस्था को सुधारने के लिए सकारात्मक योगदान दिया? उसके बारे में हम कभी सोचते भी है? क्या हमने अपनी आत्मा को पैसों के हाथों गिरवी रख दिया है? डॉक्टर कलाम कहते हैं कि हमने अपनी आत्मा को पैसों के हाथों गिरवी रख दिया है क्या? डॉक्टर कलाम व्यवस्था में नागरिकों के सकारात्मक योगदान के लिए देशवासियों को झकझोर देते हैं, हिला देते हैं कि हम कुछ नहीं करते हैं। श्रेष्ठ नागरिक बनने की शुरुआत करने की अपील करते हुए संदेश में कहा गया है कि अगर आप वाकई संदेश से सहमत हैं तो इसे अपने 10 और साथियों को ईमेल से भेजिए। यदि आपको यह संदेश अच्छा लगता है तो आप अपने और साथियों को भेजिए। तो बहुत बड़ी बात कही है। पत्र की समाप्ति करता है किरण और कहता है कि परिवार के सभी बड़ों को मेरा प्रणाम कहना, तुम्हारा मित्र किरण। तो ये पत्र की समाप्ति होती है। इस प्रकार से आपको पत्र समाप्त करना होता है।
बात करते हैं शब्दार्थ की। वाकई यानी यथार्थ, हकीकत में, रस्क यानी ईर्ष्या। ये कठिन शब्द है मित्रों, इसे आप अच्छे से पढ़ लेना क्योंकि ये परीक्षा में भी पूछा जा सकता है। वाकई, रस्क, रवैया यानी परिपाटी, तकरीबन यानी प्रायः लगभग, पुर्जे यानी पुर्जा यानी मशीन, जो पार्ट कहते हैं इंग्लिश में हम, या मशीन के अंश, मिसाइल सॉरी मिसाल यानी उदाहरण, हिमाकत यानी मूर्खता, बेवकूफ़ी नहीं करते हम, क्या कभी हम ऐसी बेवकूफ़ी करते हैं, और झकझोरना यानी झटका देना, झंझोरना। तो विद्यार्थी मित्रों, इस इकाई में हमने Dr.APJ Abdul Kalaam जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति रहे, जिन्हें हम महामहिम भी कहते हैं और मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है, उनके लिए, उनके अनुसार, उनके मत अनुसार हम क्या करते हैं और देशवासियों के देशाभिमान की भावना कैसे उत्पन्न हो जाए, ऐसी सीख देते हुए उन्होंने जो ईमेल किया था उसके बारे में सीखा, साथ ही पत्र के बारे में भी सीखा। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही मित्रों ये भी बता दें कि हम ग्रामर सीरीज इंग्लिश के वीडियो भी बनाते हैं, यदि वो वीडियो भी आप देखना चाहें तो हमारे चैनल पर जाके उसे।